मोनू मानेसर उर्फ मोहित यादव, जिसको एक इलाके में जब गौ तस्करी करने वाले देखते हैं तो कांपने लगते हैं, उसको खत्म करने के लिए पूरी प्लानिंग की गई। अब प्लानिंग का एक वीडियो वायरल है। वीडियो में एक पाकिस्तानी यूट्यूबर है और वो पाकिस्तानी यूट्यूबर मेवात के मुसलमानों से कहता है कि मोनू मानेसर को खत्म कर दो, जब यात्रा निकलेगी तब उस यात्रा में तोड़फोड़ कर दो। वह बताता है कि वैसे भी तुमको जन्नत मिलेगा और वैसे भी तुमको सवाब मिलेगा। वह कहता है कि इंशाअल्लाह सब कुछ होकर रहेगा और अल्लाह सब कुछ देख रहा है और यह एक जंग है और तुम अब वहां पर जंग करो और जंग में मुसलमानों तुम अपना जलवा दिखाओ। इन तमाम चीजों को वह कहता है और वह वीडियो वायरल होता है और बनाने वाले का नाम एहसान मेवाती होता है। वह एक मुसलमान यूट्यूबर है और इससे भी जरूरी कि पाकिस्तानी यूट्यूबर है, लेकिन उसका वीडियो मेवात के मुसलमानों में जाता है। और इसके बाद क्या होता है तो जो मोनू मानेसर मोहित यादव वहां पर गौ रक्षा के लिए अभियान चलाता है, उसके ऊपर आरोप भी लगे हैं कि उसने गौ रक्षा के नाम पर या गौ रक्षा के अभियान के दौरान कुछ गलत किया है। उसको कहता है कि मुसलमानों तुम उस यात्रा को घेर कर खत्म कर दो, तोड़फोड़ कर दो। अब जांच में क्या कुछ सामने आया है और मोहित यादव उर्फ मोनू मानेसर को मारने के लिए पाकिस्तान से प्लानिंग चल रही है। इन तमाम चीजों पर आगे बातचीत करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले एक कांग्रेस पार्टी का विधायक है जो मेवात के इलाके का है और विधायक का नाम है मम्मन खान। जो मोनू मानेसर उर्फ मोहित यादव है वो बार बार कहता है कि मम्मन खान की भूमिका की जांच हो। वो मम्मन खान को आतंकवादी तक कहता है। अब क्यों? तो मम्मन खान को लेकर वह बार बार कहता है कि अपने लोगों को वह कहता है, मतलब कि वहां के मुसलमानों को कहता है कि तुम जो भी करो हम सपोर्ट करेंगे, उनको हथियार, उनको गोला बारूद सब कुछ वह मम्मन खान उपलब्ध कराता है। अब मेवात की जरा सी कहानी सुनिए। मेवात का जो इलाका है उसमें 80% के आसपास मुसलमान हैं और मात्र 20% के आसपास हिंदू आबादी। मतलब कि वहां पर अगर कोई हिंसा हिंदुओं के खिलाफ भड़काई जाए तो बड़ा आसान है कि वहां से हिंदुओं को पीट कर भगा दिया जाए, वहां पर हिंदुओं को खदेड़ कर मारा जाए। और मेवात में इसीलिए यह सब कुछ हुआ।
अब एहसान मेवाती नाम का जो यह यूट्यूबर है वह वीडियो बनाता है, तो कहा गया कि इसने अपना जो लोकेशन है Facebook पर इसने बता कर रखा है कि हम राजस्थान के हैं, लेकिन इसकी सच्चाई क्या है? तो इसके पूर्वज आजादी के पहले भारत के राजस्थान में रहते थे, लेकिन इस वक्त पर यह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत का एक इलाका है, वहां पर रहता है। इसका भाई पाकिस्तान की पुलिस में है और जो पंजाब का खरोर पक्का नाम का एक इलाका है, एक जगह है, वहीं पर यह रहकर वीडियो बनाता है। अब मोहित यादव उर्फ मोनू मानेसर का नाम इतना चर्चा में कैसे चला गया कि पाकिस्तान से उसके लिए वीडियो बनने लगा, उसको खत्म करने के लिए पाकिस्तान से अपील किया जाने लगा। तो इसकी कहानी समझिए। जो मेवात का इलाका है वहां पर बच्चा बच्चा मोनू मानेसर के नाम से वाकिफ है। वहां पर कहा जाता है कि अगर कोई गाय लेकर जाता है गौ तस्करी की नजर से तो उसको इस बात की चिंता रहती है कि कब मोनू मानेसर आएगा, कब उसके ऊपर गोली चलेगी, इसका कोई ठिकाना नहीं, क्योंकि मोनू मानेसर का वहां पर पूरा का पूरा जो टीम है वो सक्रिय है। मोनू मानेसर काऊ के नाम पर, मतलब कि गाय के नाम पर कुछ काऊ टास्क फोर्स करके एक फोर्स बनाकर इसने रखा है। उस टीम में 50 से ज्यादा लोग हैं जिनके पास आधुनिक हथियार है और उसी हथियार से वो गोली चलाकर गौ तस्करों को रोकते हैं। अब मोनू मानेसर के नाम पर नूह में जो हिंसा हुई, वहां पर चारों तरफ से पहाड़ पर से घेर कर एक मंदिर के ऊपर हमला किया गया। इसकी कहानी की शुरुआत एक एहसान मेवाती नाम के यूट्यूबर से होती है जो पाकिस्तानी है। यह अपने वीडियो में हिंदुओं को लेकर आपत्तिजनक बातें बोलता है, हिंदू की मां बहनों को लेकर आपत्तिजनक बातें बोलता है और सरकार का या अब तक की जांच में जो सामने आई है उसके मुताबिक यही वीडियो उस इलाके में फैला और धीरे-धीरे करके उस इलाके के लोग जो हैं वो धीरे-धीरे एक दूसरे के साथ तैयार खड़े होने लगे कि अब यात्रा निकलेगी तो हमको कुछ ना कुछ बड़ा करना है। और इन सबके पीछे एक नाम रखा गया मोहित यादव का, मोनू मानेसर का। कहा गया कि मोनू मानेसर उर्फ मोहित यादव को खत्म करना हमारा मकसद है। फिलहाल जांच आगे चल रही है। सरकार कह रही है कि हम और तह तक पहुंचेंगे, क्योंकि पूरी की पूरी जो यहां पर हिंसा हुई है वह प्रायोजित है, किसी ने इसकी तैयारी की है और लगभग 150 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। अब आगे देखिए कि और क्या कुछ खबर आती है। आगे जो भी तमाम जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।